Hello friends and welcome back to yet another video of Genius Maker. आप मेरे पीछे टाइमर देख रहे होंगे 20 मिनट का, तो ये टाइमर मैंने इसलिए लगा रखा है कि आज मैं 20 मिनट में पूरा स्टोर कंप्लीट डिज़ाइन करने वाला हूँ लाइव, बिल्कुल लाइव आपके सामने डिज़ाइन करूँगा, कोई इसमें एडिटिंग नहीं रहेगी। मैं स्टार्ट करता हूँ, बीच में अगर मेरी वॉइस थोड़ी लो हो जाए तो प्लीज़ आप मैनेज कर लेना, बिकॉज काम करते टाइम मेरी वॉइस मैंने नोटिस किया है कि कई बार बहुत लो हो जाती है। मेरा पूरा फोकस स्टोर बनाने में रहेगा और कैसे ये मैंने करा ये भी आपको पूरा एक्सप्लेन करूंगा, बट मैं पहले ये स्टोर बनाने का चैलेंज कंप्लीट करूंगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। अभी आप टाइम देख लीजिए, पाँच बज के चौवालीस मिनट हो रहे हैं इवनिंग में, और ये टाइमर मैं स्टार्ट कर देता हूँ ताकि आप दोनों को ही टैली करते रहें और मैं चीट ना कर पाऊँ, ठीक है। तो अभी हमें क्या करना है, सबसे पहले स्टोर बनाने के लिए ये मैंने चेकलिस्ट बनाई हुई है, मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो हमें स्टोर का नेम सर्च करना है, रिसोर्स हम यूज़ करते हैं नेमलिक्स, और उसके बाद होस्टिंजर पे जाके उसको हम देखेंगे कि ये डोमेन अवेलेबल है कि नहीं है। तो अभी हम चलते हैं यहाँ पे। तो मैंने यहाँ नेमलिक्स पे ये सर्च करा नेम, तो मुझे ये पेन मिला और मैंने एक टेल ले लिया यहाँ से, पेन एंड टेल, यहाँ पे ये, ठीक है। पेन और टेल से मिला के मैंने ये बनाया था किनस्टॉल, और ये डॉट इन अवेलेबल है, ये हमने चेक कर लिया। उसके बाद हमें जीमेल बनानी है, तो मेरे पास पहले से ही बहुत सारी जीमेल है, मैं नई नहीं क्रिएट करना चाहता, तो ये जो पहले की जीमेल है इसी को मैं यूज़ करूँगा। और आपको नई जीमेल एक बना लेनी है उस स्टोर नाम से, और उसके बाद हम शॉपिफाई पे जाएंगे और जो हमारी जीमेल है उस पर हम उसको एंटर करेंगे, और यहाँ पे ये इसके बाद मैं प्लस दबा के और जो हमारा नेम है वो एंटर कर देता हूँ, प्लस किनस्टॉल, और इसको यहाँ करना है हमने एट द रेट से पहले, ठीक है। और उसके बाद हम थ्री डे ट्रायल पे स्टार्ट करेंगे। I am just starting out an online store, product I buy myself, drop shipping product, print on demand, सभी को सेलेक्ट कर देंगे, नेक्स्ट कर देंगे, रीजन इंडिया ही रहेगा और इसको हम नेक्स्ट कर देंगे। साइन अप विद ईमेल करेंगे और यहाँ जो मैंने ईमेल कॉपी कर रखा है यहाँ से मैं दोबारा इसको कॉपी करूँगा एक बार ईमेल को, ये ईमेल था, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से, और यहाँ आएंगे, ईमेल एंटर करेंगे और प्लस इंस्टॉल, ठीक है। यहाँ मैं पासवर्ड क्रिएट करता हूँ, और क्रिएट शॉपिफाई अकाउंट पे क्लिक करेंगे और हमारा Shopify Store बनना तैयार हो गया है। अब ये प्रोसेस जब तक होगी तब तक मुझे वेट करना है, बट फिर भी हम अपना टाइमर को चलने देंगे, इसको नहीं स्टॉप करेंगे। तो अभी हमारे पास अराउंड सत्रह मिनट और तेईस सेकंड बचे हुए हैं। मैं वेट करता हूँ जब तक ये हमारा स्टोर बन रहा है। तो ये हमें बैकएंड पे ले चलेगा। ये हमारा बैकएंड पे हम आ गए, हमारा स्टोर बन गया है। लास्ट टाइम हमने बनाया था डॉन थीम को यूज़ करके और इस बार हम थीम यूज़ कर रहे हैं रिफ़्रेश। तो मैं ऑनलाइन स्टोर पे जाऊंगा, थीम्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ये रिफ़्रेश है, इस पे मैं ऐड पे क्लिक करूँगा तो रिफ़्रेश थीम ये हमारी ऐड हो जाएगी। ठीक, मैं चाहता तो ये टाइम सेव कर सकता था, डॉन थीम को ही रहने देता तो यहाँ हमारे पचास साठ सेकंड बच जाते, बट नहीं, मैं चैलेंज को ईमानदारी से करना चाहता हूँ। लास्ट टाइम हमने डॉन यूज़ करी तो अभी रिफ़्रेश के साथ हम करना चाहते हैं, रिफ़्रेश के साथ ही हम करेंगे। जब तक ये इंस्टॉल होती है हमें वेट करना पड़ेगा, टाइमर हमारा चलता रहेगा। ठीक है, ये ऐड हो गई है। अब हम इसको पब्लिश कर देते हैं और हमारा ऑनलाइन स्टोर देख लीजिए, अभी कुछ ऐसा दिख रहा है। ठीक है, ये डॉन थीम ही है, इसको पब्लिश करेंगे हम रिफ़्रेश थीम को। ठीक है, अब रिफ़्रेश थीम पब्लिश हुई है और ऑनलाइन स्टोर पे जाएंगे। अभी हमारा ऑनलाइन स्टोर ये बिल्कुल ऐसा दिख रहा है हमारा ऑनलाइन स्टोर। अब यहाँ जाके और मैं इसकी सेटिंग्स करूँगा तो सबसे पहले मैं प्रेफरेंसेस पे जाऊँगा और यहाँ मुझे होम पेज का टाइटल ऐड करना है। ठीक है, तो इस शीट पे हमने मेटा टाइटल ये सेव कर रखा है, मैं इसको सेलेक्ट करूँगा और यहाँ आके इसको पेस्ट कर दूँगा। उसके बाद हमें मेटा डिस्क्रिप्शन चाहिए तो ये मेटा डिस्क्रिप्शन मैं कॉपी करूँगा और यहाँ पेस्ट कर दूँगा। ठीक है, उसके बाद हमें सोशल इमेज चाहिए तो जो हमने बैनर बनाया है वो बैनर ही मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा। ठीक है, और गूगल एनालिटिक्स ये हमें नहीं चाहिए यहाँ पे, अभी पासवर्ड प्रोटेक्टेड ही रहेगा और हम यहाँ पे सेव कर देते हैं। तो हमारा पहला काम हो गया है कंप्लीट। उसके बाद हम पेजेस बनाएंगे। तो यहाँ ये जो कॉन्टैक्ट पेज है इसको हम सेलेक्ट करते हैं और इसको डिलीट करेंगे, ये हमें नहीं चाहिए, डिलीट पेजेस और डिलीट कर दिया हमने। ठीक है, ऐड पेज पे क्लिक करेंगे और यहाँ हमें अबाउट पेज बनाना है तो हम इसका नाम देंगे अबाउट अस और यहाँ नीचे आ जाएंगे और इसके बाद अबाउट अस पेज को हम यहाँ से कॉपी करेंगे और यहाँ पेस्ट कर देंगे। तो यह हमारा पहला पेज रेडी हो गया है। उसके बाद हम सेकंड पेज पे जाएंगे और सेकंड पेज हमें चाहिए कॉन्टैक्ट पेज, तो यहाँ पे हम कॉन्टैक्ट टाइप करेंगे, पेजेस पे जाएंगे, कॉन्टैक्ट पे जाएंगे और इस पे कॉपी करके और यहाँ पेस्ट कर देते हैं, सेव कर देंगे। सेव करने से पहले यहाँ टेम्पलेट बदल देंगे, कॉन्टैक्ट की हमें टेम्पलेट चाहिए तो कॉन्टैक्ट फॉर्म इसमें आ जाएगा।
और एक और पेज हमें चाहिए तो ऐड पेज पे हम जाएंगे और ये पेज हमें चाहिए एफ ए क्यूज़ का, ठीक है। वापस यहाँ आएंगे और ये एफ ए क्यूज़ है हमारे, तो इनको हम कॉपी कर लेते हैं यहाँ से। ये कॉपी कर लिया और यहाँ आके हम इनको पेस्ट कर देंगे और सेव कर देंगे। तो ये हमारे तीनों पेज ऐड हो गए हैं, अबाउट, कॉन्टैक्ट और एफ ए क्यू। इसके बाद हम सेटिंग्स पे जाएंगे और स्टोर डिटेल पहले अपडेट करेंगे। तो यहाँ हमारे स्टोर का नाम है किनस्टॉल, किनस्टॉल, और फ़ोन नंबर मैं अभी जेनेरिक फ़ोन नंबर डाल रहा हूँ, ठीक है, और सेव कर दिया। ये कंप्लीट हो गया। यहाँ हमें बिजनेस एड्रेस डालना है और मैट्रिक सिस्टम ही रहेगा, इसको हम ग्राम कर देंगे और प्रीफिक्स में के एस किनस्टॉल, ठीक है, और इसको सेव कर देंगे। ये कंप्लीट हो गया। इसके बाद हम पॉलिसीज़ में जाएंगे और यहाँ हमें पॉलिसी पेज ऐड करने हैं। तो यहाँ ऊपर आ जाएंगे और सबसे पहले है शिपिंग पॉलिसी, तो हम शिपिंग पॉलिसी को यहाँ से कॉपी करते हैं। कॉपी करेंगे कंट्रोल सी से और शिपिंग पॉलिसी में यहाँ पे हम इसको पेस्ट कर देंगे। शिपिंग के बाद है रिटर्न एंड रिफंड पॉलिसी, तो इसको कॉपी कर लेते हैं यहाँ से, इतना यहाँ तक कॉपी करेंगे और जो रिटर्न एंड रिफंड है इसमें इसको हम पेस्ट कर देंगे। इसके बाद टर्म्स ऑफ सर्विस है, तो टर्म्स ऑफ सर्विस को यहाँ से हम कॉपी करते हैं, थोड़ा सा ऊपर चलेंगे, ये एक्स्ट्रा कॉपी हो गया है, कॉपी करेंगे और यहाँ टर्म्स ऑफ सर्विस में इसको हम पेस्ट कर देंगे। And then finally privacy policy, तो ये प्राइवेसी पॉलिसी आ गया। यहाँ से हम इसको कॉपी करेंगे इफेक्टिव डेट से, इसको कॉपी करेंगे पूरे को और यहाँ तक ले आएंगे, ठीक है, कॉपी करेंगे और यहाँ प्राइवेसी पॉलिसी में पेस्ट कर देंगे और इसको हम सेव कर देंगे। तो हमारे पेजेस और पॉलिसीज़ बन गए हैं। अब हम चलेंगे यहाँ पे नेविगेशन में, ठीक है। ये लाइव चल रहा है, देखिए टाइमर लाइव है, मैंने इसमें कोई अल्टरेशन नहीं करी है। और मेन मेन्यू पे हम जाएंगे, ये कैटलॉग है, इसके नाम को एडिट करेंगे, बस हम यहाँ पे शॉप कर देंगे और अप्लाई चेंजेस कर देंगे। इसके बाद ऐड मेन्यू आइटम करेंगे, पेजेस पे जाएंगे और अबाउट अस पेज ऐड कर देंगे। ऐड मेन्यू आइटम करेंगे, पेजेस पे जाएंगे, कॉन्टैक्ट ऐड कर देंगे और हमें लास्ट एक और पेज ऐड करना है जो एफ ए क्यू पेज है, ऐड कर देंगे। उसके बाद हम यहाँ पे पॉलिसीज़ पे जाएंगे, कोई भी पॉलिसी आप सेलेक्ट कर लीजिएगा और फिर आपको सारी पॉलिसीज़ एक एक करके सेलेक्ट करनी है। प्राइवेसी पॉलिसी, प्राइवेसी पॉलिसी के बाद फिर दोबारा से पॉलिसीज़ पे रिफंड पॉलिसी, रिफंड पॉलिसी के बाद फिर चलेंगे हम यहाँ पे shipping policy and then shipping policy के बाद फिर से हमें लास्ट है टर्म्स ऑफ सर्विस, इसको हम ऐड कर देंगे।
और अब ये जो प्राइवेसी पॉलिसी है तो इसका हम नाम एडिट कर देंगे यहाँ पे और इसको हम कर देते हैं पॉलिसीज़, ठीक है, और अप्लाई चेंजेस कर देंगे। और ये सारी पॉलिसीज़ है, ये ड्रॉप डाउन में इसके अंदर हम ऐड कर देंगे इस तरह से, ये ऐड हो गई है और इसको हम सेव कर देते हैं, ठीक है। तो ये हमारा मेन मेन्यू तैयार हो गया। अब हम फुटर मेन्यू पे जाएंगे। ये सर्च बार हमें नहीं चाहिए, इसको हम रिमूव कर देते हैं और इसके बाद हमें पॉलिसीज़ चाहिए, प्राइवेसी पॉलिसी के बाद हमें चाहिए यहाँ पे रिफंड पॉलिसी, इसके बाद हमें यहाँ चाहिए शिपिंग पॉलिसी एंड then हमें यहाँ पे चाहिए टर्म्स ऑफ सर्विस। फिर हम यहाँ पे अबाउट पेज भी डालना चाहें तो डाल सकते हैं, अबाउट पेज हम यहाँ एंटर कर देते हैं और एफ ए क्यूज़ का पेज भी हम यहाँ पे एंटर कर देते हैं। कॉन्टैक्ट का हमने ऊपर दे दिया, नीचे हमें कॉन्टैक्ट की डिटेल हम देंगे। तो हमने फुटर मेन्यू, मेन मेन्यू बना लिया और प्रेफरेंसेस हमने सेट कर दी। इसके बाद हम चलेंगे ऑनलाइन स्टोर पे, कस्टमाइज़ पे हम क्लिक करेंगे और थीम सेटिंग पे हम जाएंगे, लोगो पे क्लिक करेंगे और हमें लोगो इमेज सेलेक्ट करना है। तो यहाँ हम जाएंगे ऐड इमेज पे, ये हमारा लोगो है, यहाँ से हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे। ये अपलोड होगा, प्रोसेसिंग हो रहा है, डन, ये हो गया। और इसकी हम हाइट कर देंगे 250 पिक्सल। इसके बाद फेव आइकन है, ऐड इमेज पे हम क्लिक करेंगे और ये हमारा फेव आइकन इमेज है, ओपन करेंगे, ये यहाँ प्रोसेस हो रहा है और ये डन कर देंगे। तो ये हमने फेव आइकन और ये दोनों ऐड कर दिए, इसको हम सेव कर लेंगे। और जब यहाँ है हम तो हमें दो तीन चेंजेस और करने हैं। चेकआउट पे जाएंगे, चेकआउट पे भी हमें लोगो लगाना चाहिए तो हम चेकआउट पे भी ये लोगो लगा देते हैं। पोजीशन लेफ्ट रहेगी और मीडियम ही रखेंगे। तो ये हमारा बिल्कुल सही है, कंप्लीट हो गया, ठीक है। और इसके बाद चेकआउट पे जब है तो हमें ब्रांड का कलर भी चेंज करना रहता है। तो हमने यहाँ ब्रांड जो कलर अपना सेलेक्ट किया है वो ये कलर सेलेक्ट किया है, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। तो यहाँ हम बटन का कलर यही करने वाले हैं, ठीक है। ये कॉपी कर दिया और सेव हो गया। तो चेकआउट बटन का कलर यहाँ ये हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम कलर्स में जाएंगे और यहाँ सेलेक्ट करते हैं सॉलिड बटन बैकग्राउंड जो है इसको हम चेंज कर देंगे, ये कर देंगे, ठीक है। ये हो गया डन। अब हम सेक्शंस पे आ जाएंगे ऊपर, यहाँ सेक्शंस पे, और ये अनाउंसमेंट बार है, अनाउंसमेंट बार का हमें टेक्स्ट चेंज करना है तो हम यहाँ कर देंगे C O D available on all orders और फ्री फ्री होम डिलीवरी।
ये हमने यहाँ पे और इसको हम सेव कर देते हैं, ठीक है। अनाउंसमेंट बार पे जाएंगे और इसका हमें कलर एडिट करना है, तो बैकग्राउंड पे जाके और हम ये कलर करेंगे यहाँ पे और इसको सेव कर दिया। इसके बाद हम हेडर पे आएंगे, ये जो हेडर का कलर है एडिट करेंगे और यहाँ से अभी मैं कलर इसको ही कर देता हूँ, बट हमें क्या है कि ये कलर चेंज करना रहेगा, ये बैकग्राउंड का कलर फुटर से लेगा, तो अभी मैं इसको वाइट कर देता हूँ और इसका टेक्स्ट का कलर वाइट ही रहने देंगे। रीज़न है या मैं बता देता हूँ, हम फूटर पे आ जाते हैं, हमें फूटर का कलर अलग चाहिए, तो अभी हम फूटर कंप्लीट कर लेते हैं। सबसे पहले ब्रांड इन्फॉर्मेशन हम डालेंगे और यहाँ एडिट करवाएगा ब्रांड इन्फॉर्मेशन हमसे, तो यहाँ जाएंगे और ये जो हमारी ब्रांड इन्फॉर्मेशन हमने यहाँ ले रखी है इसको हम कॉपी कर लेते हैं और यहाँ आप इसको पेस्ट कर देंगे। इमेज में आपको क्या करना है, लोगो डाल देंगे आप अपना, जो आपका लोगो है, ठीक है। ये कंप्लीट हो गया और इसको आप सेव कर देंगे। वापस आप सेक्शंस पे आ जाएंगे, आप फूटर पे आप क्लिक करेंगे, एडिट पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ जो बैकग्राउंड है, तो जो हमारा कलर है ना बैकग्राउंड का ये है, इससे थोड़ा लाइट कलर लेंगे, थोड़ा डिफरेंट कलर लेंगे, because sticky add to cart button होता है वो इसके साथ सही से मिक्स हो जाएगा। अगर सेम ही कलर रहेगा तो थोड़ा डिफरेंट कलर लेंगे और यही कलर अब हमारा हेडर पे भी चेंज हो गया होगा, इसीलिए हेडर पे वहाँ हमने कलर नहीं चेंज किया था। अब ये कंप्लीट हो गया यहाँ पे, ठीक है। अब इसको कंप्लीट कर देते हैं हम फुटर को, तो ब्रांड इन्फॉर्मेशन हमने डाल दी, मेन्यू हम सेलेक्ट करेंगे, ये मेन्यू आ गया है और उसके बाद हम टेक्स्ट डाल देंगे और टेक्स्ट में कुछ भी नहीं करना, हम डाल देंगे गॉट क्वेश्चंस, क्वेश्चन मार्क कर देंगे ऐड और उसके बाद यहाँ नीचे आप अपना ईमेल डाल देंगे जो आपका कॉन्टैक्ट ईमेल है और WhatsApp या फ़ोन नंबर जो भी आप देना चाहे वो यहाँ पे आप डाल देंगे और उसके बाद इसको सेव कर देंगे। तो ये हमारा फुटर भी रेडी हो गया। आप चाहते हैं कि ये ईमेल साइन अप को आप नहीं रखें तो आप इसको हाइड कर सकते हैं, यहाँ ऐसे हाइड हो जाएगा, ठीक है। अभी छः मिनट बचे हैं और हमने ये इतना काम कर लिया है। इसके बाद हम वापस आते हैं यहाँ पे कस्टमाइज़ में ही रहेंगे, हमें कस्टमाइज़ पे थोड़ा सा काम करना है, हमें बैनर ऐड करना है। तो यहाँ इस पे आएंगे स्लाइड शो पे, ये ऊपर स्लाइड शो पे अडेप्ट टू फर्स्ट इमेज ही रहेगा। इसको मैं ग्रिड कर देता हूँ, मुझे ग्रिड पसंद है। शो कंटेंट बिलो मोबाइल इसको हम हटा देंगे, ठीक है, और इसको सेव कर देते हैं। इसके बाद यहाँ आएंगे हम ब्राउज पे और ये जो हेडलाइन है इसको हटा देंगे। शॉप ऑल हमें नहीं चाहिए, इसको भी हटा देंगे। ऑल प्रोडक्ट्स ये भी नहीं चाहिए, हमें हटा देंगे। कंटेनर भी हमें नहीं चाहिए यहाँ पे। ये कंप्लीट हो गया। अब हमें यहाँ इमेज चाहिए, तो ये हमारी इमेज है, ये हमने शुरू में ही ले ली थी, आपको ध्यान होगा तो, और इसको हम सेव कर देते हैं। आप चाहें तो इसको कंप्लीट पूरा भी रख सकते हैं ग्रिड ना करके।
यहाँ पे फुल विड्थ करेंगे तो ये फुल विड्थ हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया है। ये कुछ इस तरह हमारा दिख रहा है प्रोडक्ट। और ये फीचर्ड प्रोडक्ट में आप यहाँ आएंगे तो यहाँ पे मैक्सिमम नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स, तो हम इसको एक्सटेंड कर देते हैं, जितने भी प्रोडक्ट हो उतने यहाँ पे ये शो करे। और फीचर्ड प्रोडक्ट का आप नाम चेंज कर सकते हैं, बेस्ट सेलर्स, ठीक है, या जो भी आपको रखना वो आप यहाँ पे रख सकते हैं। और इसको हम सेव कर देते हैं, ठीक। अभी हमारा स्टोर इससे पहले ये ऐसा दिख रहा था, अब मैं इसको रिफ़्रेश कर देता हूँ। यहाँ से मैं इसको रिफ़्रेश करता हूँ तो अब हमारा स्टोर ये ऐसा दिख रहा है, ठीक है। अब भी इसमें थोड़ी सी कमी है, क्या कमी है उसको हम सही कर देते हैं। तो यहाँ हम पेमेंट्स पे जाएंगे और हमें पेमेंट मेथड ऐड करना है, कैश ऑन डिलीवरी एक्टिवेट कर देंगे तो ये हमारा कैश ऑन डिलीवरी एक्टिवेट हो गया, ठीक है। अब हम प्रोडक्ट ऐड करेंगे, तो आप प्रोडक्ट्स पे जाएंगे, इंपोर्ट करेंगे, ऐड फाइल पे मैं क्लिक करता हूँ और जहाँ हमने अपने प्रोडक्ट सेव कर रखे हैं उस फोल्डर को हम खोल लेंगे और यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और ओपन करता हूँ। ये आप कैसे कर सकते हैं ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ और ये आपको करना चाहिए, इससे आपका बहुत सारा टाइम बचेगा। और आप कई स्टोर्स बनाते हैं तो आपको मैनुअली प्रोडक्ट ऐड करने में बहुत टाइम लगता है, तो वो टाइम भी आपका यहाँ बचने वाला है। अभी लगभग चार मिनट बचे हैं और ये प्रोडक्ट इंपोर्ट होता है, हो रहा है, देखते हैं। अभी इस बीच में हम और कोई काम नहीं कर सकते तो हमें वेट करना पड़ेगा जब तक ये प्रोडक्ट्स अपलोड नहीं हो जाते। तो हम वेट कर रहे हैं, प्रोडक्ट अपलोड पे है, इंपोर्ट हमने कर दिया है, इंपोर्ट लगा दिया है और जब तक ये इंपोर्ट कंप्लीट नहीं होता वेट करते हैं। We don't have any other option. आपको भी ये प्रोसेस कैसे करनी है कंप्लीट, मैं आपको एक detailed वीडियो में पूरा बताने वाला हूँ, ताकि आगे से कभी भी अगर वेबसाइट आपको बनानी हो, स्टोर आपको बनाना हो तो आप उसको ईजिली बना पाए, बिल्कुल ऐसे जैसे मैंने आपके सामने अभी बनाया है, ऐसे ही आप भी पंद्रह बीस मिनट में पूरा एक कंप्लीट स्टोर बना पाएंगे। मैं ये लाइव कर रहा हूँ, इसमें मैंने कोई ऑल्ट्रेशन नहीं करा। आप यहाँ टाइम देख सकते हैं या आप यहाँ पे टाइमर देख सकते हैं, ठीक है। अभी ये प्रोडक्ट इंपोर्ट हो रहा है, इसमें टाइम लग रहा है, तो ये प्रोडक्ट इंपोर्ट हो चुके हैं सारे। अब हम ये स्टोर हमारा पहले ऐसे दिख रहा था, अभी देख लीजिए इसको रीलोड करते हैं तो ये स्टोर हमारा कुछ ऐसे दिखेगा, ठीक है। ये देख लीजिए ये स्टोर हमारा कंप्लीट है। और यहाँ हम अगर किसी भी प्रोडक्ट पे हम जाते हैं, किसी भी प्रोडक्ट पे जाएंगे तो ये प्रोडक्ट्स भी कंप्लीट है। ये देख लीजिए यहाँ बटन का कलर चेंज हो गया है और ये सारी चीज़ें यहाँ पे ये प्रॉपरली हमने डिज़ाइन कर दी हैं, ठीक है।
अभी चेकआउट पे हमें नहीं जाने देगा क्योंकि हमने प्लान नहीं सब्सक्राइब करा है। और डोमेन कैसे ऐड करना है तो डोमेन भी बिल्कुल सिंपल है ऐड करना। इसके बाद शिपिंग एंड डिलीवरी में हम जाएंगे और यहाँ पे हमें चार्जेस अपने लगाने रहेंगे। तो अभी यहाँ पे कोई प्रोफाइल नहीं ऐड है। मैं एक बार इसको रिफ़्रेश कर देता हूँ क्योंकि ये प्रोडक्ट अभी ऐड हुए हैं। एक बार दोबारा हम चलते हैं, सेटिंग्स पे चलेंगे, शिपिंग एंड डिलीवरी पे क्लिक करेंगे और कैश ऑन डिलीवरी पे है तो क्रिएट न्यू प्रोफाइल कर देते हैं। नहीं, यहाँ पे हमें नहीं करना, ये ऑल प्रोडक्ट्स पे ही जाएंगे और यहाँ ये देखिए, ये सॉरी मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था। अब यहाँ पे हमें क्या है, होम डिलीवरी जो मैं प्रेफर करता हूँ, होम डिलीवरी हम डाल देते हैं और ये ट्रक का सिंबल यहाँ लगा देंगे, ऐड कर देते हैं और ये फ्री रहेगा। ठीक है, तो ये कंप्लीट हो गया। और इसके बाद यहाँ पे जो आपका बचता है, आपको प्लान पिक करना है तो आप प्लान पिक कर लेंगे और ये आपका स्टोर रेडी हो जाएगा। तो अभी एक मिनट से ज़्यादा टाइम बचा है and the store is completely ready, बिल्कुल पूरी तरह स्टोर तैयार है। आप यहाँ देख सकते हैं ये स्टोर पूरा कंप्लीट रेडी है आपके सामने और ये हमने अंडर ट्वेंटी मिनट्स करा है। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही फ्रेंड्स। अब आप खुद कैसे कर सकते हैं इसको और ये पूरा प्रोसेस मैंने कैसे किया, इसको मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में कल आके पूरा एक्सप्लेन करने वाला हूँ। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और ये बनाने का एक मोटिव सिर्फ यही था कि आपका मिथ ब्रेक हो कि स्टोर बनाने में बहुत टाइम लगता है। स्टोर बनाने में टाइम नहीं लगता अगर आपको सही से तरीका आता हो। So thank you very much for watching this video, being a part of Genius Maker, और हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning, keep earning.